शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN News को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश को आज संबोधित किया है। अपने संबोधन में पीएम मोदी ने देश में लगातार बढ़ रहे corona के मामले पर चर्चा की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि corona वैश्विक महामारी के खिलाफ लड़ते हुए हम अनलॉक दो में है। साथ ही ऐसे मौसम में हम प्रवेश कर रहे हैं जब सर्दी बुखार होते हैं। ऐसे में आप सभी से प्रार्थना है, अपना ध्यान रखिए। ये बात सही है कि corona से मृत्यु दर को देखें तो भारत संभली हुई स्थिति में है। समय पर किए गए लॉकडाउन ने लाखों लोगों का जीवन बचाया। उन्होंने कहा, हालांकि देख रहा हूं कि अनलॉक एक में लापरवाही बढ़ती जा रही है, यह चिंता की वजह है। लॉकडाउन में नियमों का पालन किया गया था। अब सरकार और नागरिकों को फिर सतर्कता दिखाने की जरूरत है। विशेषकर कंटेनमेंट जोन में अब विशेष ध्यान देना होगा। पीएम मोदी ने कहा, ये 130 करोड़ लोगों के जान का सवाल है। भारत में देश का प्रधानमंत्री हो या गांव का प्रधान, कोई भी नियमों से ऊपर नहीं है। लॉकडाउन होते ही सरकार प्रधानमंत्री कल्याण योजना लेकर आई। इसके अंतर्गत पौने दो लाख करोड़ का पैकेज दिया गया। गरीब परिवारों के खातों में इकतीस हजार करोड़ पैसे जमा करवाए गए। इसके साथ ही गांव में श्रमिकों को रोजगार देने के लिए प्रधानमंत्री रोजगार अभियान भी शुरू हो गया है। पीएम ने आगे कहा, प्रत्येक परिवार को राशन सरकार ने दिया। यह अमेरिका से ढाई गुना अधिक लोग थे जिनको हमारी सरकार ने मुफ्त में अनाज दिया है। आज मैं इसी से जुड़ी एक घोषणा करने जा रहा हूँ। प्रधानमंत्री अन्न कल्याण योजना का विस्तार नवंबर महीने के आखिर तक किया जाएगा। इसका मतलब है कि 80 करोड़ लोगों को नवंबर तक सरकार द्वारा परिवार के हर सदस्य को पाँच किलो गेहूं या चावल दिया जाएगा।
Corona वैश्विक महामारी के खिलाफ लड़ते लड़ते अब हम अनलॉक टू में प्रवेश कर रहे हैं और हम उस मौसम में भी प्रवेश कर रहे हैं जहां सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार, ये सारे न जाने क्या-क्या होता है, ये मामले बढ़ जाते हैं। ऐसे में मेरी आप सभी देशवासियों से प्रार्थना है कि ऐसे समय अपना ध्यान रखिए। साथियों, ये बात सही है कि अगर corona से होने वाली मृत्यु दर को देखें तो दुनिया के अनेक देशों की तुलना में भारत संभली हुई स्थिति में है।
समय पर किए गए लॉकडाउन और अन्य फैसलों ने भारत में लाखों लोगों का जीवन बचाया है। लेकिन हम ये भी देख रहे हैं कि जब से देश में अनलॉक 1 हुआ है, व्यक्तिगत और सामाजिक व्यवहार में लापरवाही जरा बढ़ती ही चली जा रही है। पहले हम मास्क को लेकर, 2 गज की दूरी को लेकर, 20 सेकंड तक दिन में कई बार हाथ धोने को लेकर बहुत सतर्क थे। लेकिन आज जब हमें ज्यादा सतर्कता की जरूरत है तो लापरवाही बढ़ना बहुत ही चिंता का कारण है। साथियों, लॉकडाउन के दौरान बहुत गंभीरता से नियमों का पालन किया गया था। अब सरकारों को, स्थानीय निकाय की संस्थाओं को, देश के नागरिकों को फिर से उसी तरह की सतर्कता दिखाने की जरूरत है।